मगर कंशिका ये सारी बातें दरवाजे के पास जाकर सुन लेती है। कंशिका के कानों से तो धुआं निकल गया था, उसके दिमाग की सीटी बज चुकी थी। शालिनी, शालिनी, ये तो अनर्थ हो ही गवा, बेड़ा गरक। शालिनी सुन रही है क्या? हाँ भाभी, आखिर हुआ क्या है? आग लग गई क्या कहीं? आंखों में हार्पिक डाल ले शालिनी और विम जेल से गरारे मार ले। छी छी, मैं क्यों डालूं ये सब जहर मुझ में? क्योंकि तूने अगर ये नहीं किया तो तेरा परिवार उजड़ जाएगा। तेरा क्या, मेरा भी उजड़ जाएगा। सारा खानदान ही खत्म होने के कगार पर है। दीमक ने पूरे घर की नींव ही खोद दी है। आ, देख देख, मेरे पाँव तले से जमीन निकल रही है। सरक सरक सरक, ओहो सरक सरक सरक, हम तो लुट गए रे रामा, सब बर्बाद हो ही गया रे रामा। शालिनी को कंशिका की एक भी बात समझ नहीं आ रही थी और ना ही कंशिका उसके काबू में आ रही थी।
आ, डैडी, आप सड़क पर रहोगे?
<laughs> और नहीं तो क्या, अगर वहां नहीं तो फिर मैं और आपकी मम्मा परियों की दुनिया बसाएंगे। क्यों परी, रहने दोगी ना अपने घर में? हाँ?
एक शर्त पर डैडी, मेरे घर का डोर यूनिकॉर्न कलर का होगा और वहाँ ब्रेकफास्ट लेकर लंच एंड डिनर में मैं आपको यूनिकॉर्न कैंडी ही खानी होगी। बोलो, तब तो परी के घर में वेलकम होगा।
<laughs> चलो डील। <laughs> अब आप डैडी के साथ बाहर चलो और नानी और मम्मा को बातें करने दो।
वेद परी को लेकर चला जाता है। तभी दोनों हॉल में चल रहा तमाशा खड़े होकर देखने लग जाते हैं। परी वेद के कंधे पर सवार थी, जैसे जोड़ी हो विक्रम और बेताल की। भाभी, भाभी बात तो ठीक से करो। अरे भाभी बस। और शालिनी नाचती कंशिका को एक जोरदार चमाटा मारती है और घर के सन्नाटे में वो चमाट पटाखे की तरह गूंज पड़ता है। कंशिका एक थप्पड़ में सीधी हो जाती है। ये देख वेद और परी को हंसी आ जाती है।
<laughs> डैडी, क्या फटा?
बेटा, जितनी जोर से लगी है, पक्का ताई जी का कान तो फट ही गया होगा।
ये सुन शालिनी कंशिका दोनों उसे घूर कर देखती हैं।
चलो चलो परी, इससे पहले हमको भी चमाटे लगे, चलो भागो।
दोनों वहां से चले जाते हैं। तब कंशिका शालिनी की ओर घूर कर देखती है, वह अभी भी अपना गाल सहला रही थी। भाभी सॉरी, पर हुआ क्या है? ये साकाल बाप बेटी मिलजुल कर उसकी नैनी को ही तेरी बहू और उसकी बीवी बनाकर लाने की बात कर रहा है। सांझ की शादी वेद से। और ये भी बता दूं कि अगर तूने मना किया तो वो घर छोड़ने को भी तैयार है। ये सुनते ही दोनों ही फर्श पर परस, पसर कर हाथों से सिर पीटते हुए रोने लग जाती हैं। नहीं भाभी, हमारी किस्मत इतनी खराब कैसे हो सकती है? होती है शालिनी, काफी बार किस्मत ऐसी ही होती है, मगर जब घी सीधी उंगली से ना निकले तो टेढ़ी से और ना ही चम्मच से। इसका मतलब कि क्या मतलब है भाभी? इसका मतलब कि घी को आंच पर गर्म करके उसकी शेप बदलनी पड़ेगी। हमें भी अपना आकार बदलना पड़ेगा।
कंशिका शालिनी की ओर देखकर मुस्कुराती है। हाँ सही कहा, अब बस यही कहना है। वेद बेटा, हमको इस शादी से कोई एतराज नहीं है, कोई भी नहीं। <laughs> अब जरा घर का आखिरी नियम अपने स्वार्थ के लिए तोड़ा जाए। कंशिका अपना फोन निकालती है।